हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says occurrence of triple uh, triploid primary endosperm nucleus is the characteristic feature of. तो बच्चों हमसे यहाँ पर पूछा गया है जब भी कोई triploid primary endosperm का फॉर्मेशन होता है तो वो किसका कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। तो बच्चों अगर हम बात कर रहे हैं तो ये फीचर होता है आपका एंजियोस्पर्म का, क्योंकि एंजियोस्पर्म में जब आप किसी मैच्योर मैच्योर एम्ब्रियो सैक को देखते हैं तो वो कुछ इस तरीके का दिखता है, उसमें इस तरीके की सेल्स प्रेजेंट होती हैं, यहाँ पर और यहाँ पर भी सेल्स हैं। ये ये आपकी एग सेल हो जाती है, एग सेल, और ये आपके हो जाते हैं सिनर्जिड्स। ये सेंट्रल सेल के अंदर दो पोलर न्यूक्लियस और ये एंटीपोडल। अब जब मेल गैमीट आता है तो एक मेल गैमीट तो आपका किससे अटैच होता है, वो अटैच होता है एग सेल से। एक मेल गैमीट मेल गैमीट किसके साथ होता है, एग के साथ, तो वो क्या बनाता है, वो बनाता है जाइगोट, जाइगोट बनाता है। और दूसरा मेल गैमीट किसके साथ फ्यूज़ होता है, दूसरा मेल गैमीट जो है वो फ्यूज़ होता है आपके पोलर न्यूक्लियाई के साथ, पोलर न्यूक्लियाई के साथ। तो ये क्या बनाता है, यहाँ पर फ्यूज़ हुआ तो ये क्या बन गया, ये बन गया पेन, यानी कि प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। तो ये कैसे होते हैं, ये ट्रिप्लॉइड होता है, ये डिप्लॉइड हो गया, जाइगोट आपका डिप्लॉइड हो गया, ये एन, इसकी प्लॉइडी एन है, इसकी प्लॉइडी एन है, यहाँ पर इसकी प्लॉइडी एन है, इसकी प्लॉइडी टू एन है, तो यहाँ पर क्या हो गया, ये ट्रिप्लॉइड हो गया ना। इसे हम ट्रिपल फ्यूजन भी बोलते हैं और इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम सिनगैमी बोलते हैं। तो ये सब, ये पूरा जो है आपको कहाँ देखने को मिलेगा, ये आपको देखने को मिलेगा एंजियोस्पर्म में। एल्गी में ऐसा नहीं होता बच्चों, जिम्नोस्पर्म्स में भी ऐसा नहीं होता, ये ऐसा आपको देखने को मिलेगा एंजियोस्पर्म में, क्योंकि ये सबसे एडवांस प्लांट है। और ब्राय ब्रायोफाइट्स में भी ऐसा नहीं देखने। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया बच्चों। Thank you, all the best.